राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के अवसर पर ISRO ने छात्रों के लिए कार्यात्मक चंद्रमा रोवर बनाने के लिए एक राष्ट्रीय प्रतियोगिता का आयोजन किया था। नागपुर की एक टीम ने स्वायत्त संचालन करने में सक्षम चंद्रमा रोवर बनाकर प्रथम पुरस्कार जीता। एनडीटीवी के विज्ञान संपादक पल्लव बागला ने विजेताओं से मुलाकात की और भारत के स्पेस रेगुलेटरी युनिट के अध्यक्ष डॉक्टर पवन गोयनका से भी बातचीत की।
डॉक्टर गोयनका, आप जाने जाते हैं ऑटोमोबाइल के लिए। महिंद्रा एंड महिंद्रा में आपकी एसयूवी ने बहुत नाम कमाया। अब आप अंतरिक्ष में छलांग लगाई आपने, और ये जो रोवर है अंतरिक्ष में जाने के लिए जो स्टूडेंट्स ने बनाया, ये आपको कैसा लगा?
देखिए, रोवर एक इंटरसेक्शन है ऑटोमोटिव इंडस्ट्री और स्पेस सेक्टर के बीच में, क्योंकि this is the only thing which runs on wheels. और जो इसमें टेक्नोलॉजी है उसके कई पहलू ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी में भी काम आते हैं, जैसे कि इन्होंने मैकेनिकल कैसे मूवमेंट होता है, फोर व्हील ड्राइव में कैसे पहिया ऊपर नीचे होता है, optic optics for sensing, even robots which are use more in the plants, वो सभी चीज़ें इसमें मौजूद हैं। तो हालांकि मेरा सोचना है कि इसमें जो काम करते हैं स्टूडेंट्स, उनको जो लर्निंग हो रही है उस लर्निंग से वो स्पेस सेक्टर में जा सकते हैं और उस लर्निंग से ऑटोमोटिव सेक्टर में जा सकते हैं। तो काफ़ी काफ़ी इसमें कॉमनैलिटी है।
आपकी उम्मीद से खरे उतरे ये बच्चे या इनको अभी और काम करने की ज़रूरत?
एज ए स्टूडेंट प्रोजेक्ट उम्मीद से खरे उठे, क्योंकि इन्होंने बहुत ही तेरह किलो में ये बनाया, ये बहुत खूबियत है। हालांकि सबको इसे अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे, but thirteen K G to do all of this is really really remarkable. और जब हम गाड़ी बनाते हैं या हम स्पेस क्राफ्ट बनाते हैं, दोनों में वेट की बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि weight is gold in some sense, right. तो उन्होंने बहुत कम वेट में काम किया, ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो मैं कहूँगा खड़े उतरे हैं।
तो ये थे पवन गोयनका साहब बताते हुए कि ये स्टूडेंट्स ने जो रोवर बनाया ये बहुत ही खरे उतरे हैं अपने काम में। और संजोत ने भी बताया किस तरह से इन्होंने एक कंपटीशन जीता, ISRO के you are Rao satellite centre के द्वारा करा गया। और इस रोवर को हो सकता है देखिए चांद पे ले जाया जाए, या हो सकता है इसको देख कर देखे दिस यंग टीम ये कोई ऑटोनॉमस कार बनाए। उम्मीद इसी को कहते हैं। कैमरा पर्सन जेवियर थॉमस के साथ नई दिल्ली से पल्लव बागला, NDTV India के लिए। भारत ने एक प्रज्ञान रोवर भेजा था चांद पे विक्रम लैंडर के साथ, उसने कामयाबी से काम किया। उसके बाद ISRO ने National Space Day पे चैलेंज दिया स्टूडेंट्स को कि वो रोवर बनाएं जिससे कि और भी अच्छा काम हो सके। स्टूडेंट्स ने वो चैलेंज लिया और मेरे साथ है संजोत, उस टीम के लीड नागपुर से, जिन्होंने ये विनिंग रोवर बनाया है। संजोत, ये रोवर क्या करता है और इसकी क्या कैपेबिलिटीज है?
सो, नमस्कार, मेरा नाम संजोत कावड़े है एंड मैं यशवंतराव चौहान कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग नागपुर से हूँ एंड हम टीम टाइटन्स है। इस टीम टाइटन्स ने एक रोवर बनाया है जिनका नाम है गुरुत्व। ये हम हमारे गुरु को डेडिकेट करते हैं एंड इस ये रोवर हमको ISRO ने एक चैलेंज दिया था कि जैसे अभी Chandrayaan 4 आने वाला है, इधर एक रिकवरी, सैंपल रिकवरी मिशन होने वाला है। उसका एक सब पार्ट है कि सैंपल को रिकवर करना है, सिक्योर करना है और एक लोकेशन पे ड्रॉप करना है। तो इसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट के अनुसार हमने ये रोवर बनाया है। इस रोवर में रोबोटिक आर्म है, चार व्हील्स है और ये कहीं भी जा सकता है, अपने तरीके से सब कुछ ऑटोनॉमसली कर सकता है।
करके दिखाएंगे ज़रा।
ज़रूर। तो अभी मैंने जो इसे कमांड दे दिया है, ये जो रेड कलर ट्यूब है इसे डिटेक्ट करेगा एंड then उसे उठा के अपने इस डिवाइस में रखेगा।
तो ये, ये इसका, इसका वेट कितना है रोवर का और कितनी एंड्योरेंस है?
रोवर का वेट तेरह से चौदह किलो है और इसमें ऑलमोस्ट एक घंटे चालीस मिनट से एक घंटे का कैपेसिटी है एक सिंगल चार्ज में।
अब ये उठा रहा है उसको और इसको लाके अपने यहाँ जहाँ पे भी इसको रिट्रीव करके रखना है उसमें रखेगा।
ज़रूर। अभी इसने पिक किया और उसे अभी अपने सैंपल सिक्योरिंग मैकेनिज्म में पैक करेगा ताकि जब मोमेंट हो तो वो गिरे ना।